नमस्कार, आज के वीडियो में मैं अप लोगों को बताने वाला हूँ कि जब हम अपने नया टेलीवीजन घर पे लेके आते हैं, ओनलाइन खरीदा हूँ या कहीं से भी खरीदा हूँ, घर पे टेलीवीजन आ गया, अब हमको सबसे पहले उसमें जो चीज करनी है, इंस्टॉ जब दादा इंपोर्डेंट होता है, यहां पर यहां पर यह पैनल देखने में तो हमको सब कुछ बढ़िया दिख रहा है, आरे वाँ क्या कलर आ रहे, मस्ट, सब कुछ अच्छा अच्छा दिखाई दे रहा है, सब बहुत बढ़िया लग रहा है, लेकिन आक्चुली में ह हमारा पैनल कितना अच्छा है, मतलब कैसे पता चलेगा, बताता हूँ, मेरे ही चैनल पे एक वीडियो मैंने डाला हुआ है, टेस्टिंग के लिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो अभी वो वीडियो को मैं यहां पर आप लोगों को प्ले कर करके बनाया हुआ है, डाला हुआ है, अब इसको आप चालू करना, यह देखिए, अभी मैं अंधेरा कर देता हूँ, तो यहां पर जो टेलिवीजन है, इस पर आप देख रहो यह ग्रे के शेड्स चेंज हो रहे हैं, तो अभी टेलिवीजन पे जो आप यहां देख रहो य ठीक है, उतना तो होता है, बट बीच बीच में भी आप देखो हलके हलकी लाइन्स जैसी, लाइन्स जैसी, लाइन्स जैसी पूरी पूरी इस पे हमें देखने को मिल रही हैं, तो यह जो लाइन्स आ रही हैं, ग्रे की तरफ जादा जाती हुई, वाइट की तरफ जाते हु कोई भी जब कोई विज्वल दिखता था मैं वो कुछ पैनिंग शॉट वगरा होते थे तो उसमें वहाँ पर बढ़ा ग्रे ग्रेसा ऐसा मोटा मोटा दिखता था बहुत इस्टॉब करता था मज़ा नहीं आता था अपना अगर इतना है तो यह ठीक है इतना बड़ा यह 65 इंचिस का टेलिविजन में मैं मान सकता हूंग हाँ चलो इतना कंसीडरेबल है इससे जादा अगर प्रॉमिनेंट है बहुत जादा ग्रे ग्रे मोटा मटा दिख रहे हैं तो तब हमें करना क्या होगा तो तब हमको यह करना होगा कि हम क्योंकि हमने टेलिविजन ने ने लिया है वारेंटी में है ऑगर ऑनलाइन खरीदा ह है तो वहाँ पर हमको रिप्लेस्मेंट का भी ऑप्शन होता है हम उसको रिटरन भी कर सकते हैं तो अगर हमको यह प्रॉब्लम देखने को मिल रही है पैनल की पैनल सबसे इंपॉर्टेंट होता है अगर वो स्टार्टिंग में ही प्रॉब्लमाटिक है तो वह बहुत है जब तक कि मैं satisfy नहीं हुआ मैंने उनको बार बार का कि मैं मेरे पैसे वापस कर दो मेरे को भाई entertainment चाहिए अपना पूरा उसमें ग्रे ग्रे लाइन क्यों देखूं मुझे तो विज्वल देखना है मैंने पैसे दिए हैं तो अगर इस तरीके का कलर दिखता है रेड ग्र अपना टीवी लेके जाओ दूसरा टीवी देके जाओ जब नया टेलिवीजन है वापस से टेस्ट करो मतलब जब तक आप satisfy नहीं हो जाते ना कि हाँ यह ठीक है तब तक आप टेस्ट करो टेस्ट करने के बाद रिटर्न करो नहीं समझा दूसरे ब्रेंड का टीवी ले लो पैसे वापस ले लो दूसरे बेंड लो ठीक है इसमें बहुत टाइम लगेगा हो सकता है कि आज टीवी घर आया फिर आपने कंप्लेंड की वो चार-पांच दिन बाद आए फिर चार-पांच दिन के दस दिन बाद वो टेलिवीजन स्टॉक में था नहीं था वो आपको मिल और 15 दिन लग गए तो इस पूरे प्रोसेस में 15-20 दिन एक महिना भी लग सकता है मैं मानता हूँ ठोड़ी सी माथा मगत ज्यादा हो जाएगी लेकिन हमने जो पैसे दिये हैं उस पे जो हमको जो चीज जैसी मिलनी चाहिए वैसी वो चीज हमें मिल जाएगी तो ये टॉपिक को कवर किया है जिसमें क keeping full एच दी, 4K, टेलीविजन ले रहे हैं तो 4K कैसे टेस्ट करें कि बकादा 4K है या नहीं है या Dalby audio लिखा है तो इसमें Dalby audio है की नहीं है यूट्यूब पर से जो हम वीडियोस देखते हैं वो उसमे डॉल भी लिखा होता है कि मैं टीवी पर नहीं दिखता तो हमको से डॉल भी हमारा साउंड बार है अगर या हुंधिर रोस पर साफ तारीके के वीडियोस मैंने बनाय हुए है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा वहाँ से देख लेगा नहीं तो मेरा चानल को सब्सक्राइब करोगे तो एक नएक दिन देखने को मिली जाएंगे ज़रूरी नहीं है आजी बैटके सारे देखो खैर बहराल जादा बाते नहीं करते है फिलाल मैं आप लोग सागे लेता हूँ आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद